महेश मूलचंदानी, आप देख रहे हैं Thane Sarkar News. करोना वायरस की महामारी को देखते हुए उल्हासनगर शहर को भी तीन दिन के लिए बंद करना पड़ेगा। पूरी जानकारी के लिए हमारे न्यूज के साथ बने रहिए। आपको हम ये पूरी जानकारी देते हैं। आज उल्हासनगर महानगर पालिका के आयुक्त सुधाकर देशमुख ने उल्हासनगर के व्यापारियों की विभिन्न विभिन्न संस्थाओं को अपने यहाँ बुलाया और सभी को ये निवेदन किया कि जिस प्रकार से पूरे विश्व में कोरोना का प्रकोप बढ़ता जा रहा है और उसका प्रकोप महाराष्ट्र में भी देखने को मिल रहा है। उल्हासनगर शहर में संक्रमणता को रोकने के लिए काफी सारे उपाय करने पड़ेंगे। महाराष्ट्र सरकार की कैबिनेट ने महाराष्ट्र के सभी जिला अधिकारियों को यह आदेश दिया, संक्रमणता को रोकने के लिए सभी महानगर पालिका को निर्देश दिया गया है कि आप अपने जगह पर कोई भी उचित निर्णय ले सकते हैं, जिस प्रकार से कोरोना वायरस के संक्रमणता को हम रोक पाए। ठीक उसी प्रकार हमारे उल्हासनगर महानगर पालिका के आयुक्त सुधाकर देशमुख ने काफी सारे इस विषय पर उन्होंने आदेश दिए हैं। जिस प्रकार से आपको हम ये जानकारी देना चाहते हैं कि उल्हासनगर शहर में पान की दुकान, डांस बार, ऑर्केस्ट्रा, शादी के हाल तमामों को बंद करा दिया गया है। और वैसे तो महाराष्ट्र शासन की ओर से 31 मार्च तक सभी स्कूल बंद करा दिए गए हैं और दूसरी ओर महाराष्ट्र के जो टूरिस्ट प्लेस है उनको भी 31 मार्च तक बंद करा दिए गए हैं। महाराष्ट्र के जो बड़े-बड़े मंदिर है जैसे श्री के साईं बाबा के मंदिर, जिस प्रकार से महाराष्ट्र के बड़े मंदिर श्री के साईं बाबा का मंदिर और दादर का सिद्धि विनायक का मंदिर, तमाम मंदिरों को भी 31 मार्च तक बंद करने का आदेश महाराष्ट्र की सरकार ने ले लिया है। वैसे तो महाराष्ट्र की सरकार पब्लिक ट्रांसपोर्ट यानी कि रेलवे और बस के ऊपर भी वह बंद करने के लिए आदेश पारित करने वाले थे, मगर उन्होंने देखा कि मुंबई कर जो गरीब वर्ग के लोग हैं उनका काफी नुकसान होगा। उन्होंने हाल फिलहाल एक पब्लिक ट्रांसपोर्ट को बंद करने के लिए उन्होंने कुछ दिनों के लिए पर रोक लगा के रखी है। अगर संक्रमणता और बढ़ती रही तो इस आदेश को भी पारित कर सकते हैं महाराष्ट्र सरकार। आपको हम बताएंगे विश्व में इस समय की जो स्थिति है, दो लाख तीस हजार पांच सौ बेचालीस केस कोरोना वायरस के आ चुके हैं, उसमें 9,390 लोगों की डेथ हो चुकी है और छियासी हजार दो सौ छप्पन लोग जिसमें रिकवर हो चुके हैं। भारत की जो खबर है उसमें अब तक 190 मामले सामने आ चुके हैं, जिसमें 4 लोगों की डेथ हो चुकी है, यानी कि 4 लोगों की मृत्यु हो चुकी है। आगे इस पर किस तरह अंकुश लगाया जाए, महाराष्ट्र के हर महानगर पालिका के आयुक्त को दिए जा रहे हैं। आयुक्त अपने ओर से काफी उचित कदम उठा रहे हैं। उनका मानना यही है कि पब्लिक गैदरिंग कहां भी नहीं होनी चाहिए। ये जो उचित कदम है जो महानगर पालिका के आयुक्त तो सभी उठा रहे हैं, वैसे ही हमें अपने ओर से निर्णय का ये ख्याल करना है कि जिस प्रकार से उल्हासनगर शहर क्या पूरे महाराष्ट्र में संक्रमणता कम हो, इस वायरस के चपेट में लोग नहीं पहुंचे और इस वायरस से किस प्रकार से बचा जाए, इस तरह के उपाय किए जा रहे हैं। पब्लिक ट्रांसपोर्ट अगर रेलवे की बात करेंगे तो रेलवे में भी काफी लोगों की संख्या अब तक कम हो चुकी है। लोगों को निवेदन किया गया है आप घरों से कम निकले, जो जरूरी काम हो उसके लिए ही आप घर से बाहर निकले, अन्यथा ना निकले। घर से बाहर निकलने के समय अपने चेहरे पर मास्क का उपयोग जरूर करें ताकि दूसरा कोई व्यक्ति या दूसरे किसी व्यक्ति से आपको कोई इफेक्ट ना हो। काफी सारे उचित कदम महानगर पालिका उठा रही है। तो उल्हासनगर महानगर पालिका के नियमों की पालना करें। तीन दिन शुक्रवार, शनिवार, रविवार के दिन अपने दुकान बंद रखे। जो व्यक्ति हाथ गाड़ी पर खाने पीने की चीजें बेचते हैं उनको भी आग्रह किया गया है, उन्हें भी निवेदन किया गया है कि आप अपने दुकान और हाथ गाड़ी बंद रखें। जो व्यक्ति इन नियमों की पालना नहीं करेगा उनके ऊपर पुलिस कार्रवाई की जाएगी, ऐसा महानगर पालिका के आयुक्त सुधाकर देशमुख ने हमें बताया।
आज हमारे रोड जो है उसके बाजू में जो ठेले वाले हैं, हथगाड़ियाँ है, छोटे छोटे जो पथारी वाले जो है, उनका व्यवसाय सब जो है आज से बंद करवा दिया गया है, उसका ऑर्डर निकाला गया है। जो कोई इसका उल्लंघन करेगा उसके ऊपर पुलिस कार्रवाई की जाएगी, उसके ऊपर सेक्शन 188 के मुताबिक एक्शन ली जाएगी। आज हमारे यहाँ के व्यापारी एसोसिएशन के प्रतिनिधि आठ दस प्रतिनिधि को बुलाया था। एक्चुअली उल्हासनगर में पचास से ज़्यादा एसोसिएशंस है, सबको बुला के कॉन्फ्रेंस लेने का माहौल आज नहीं है। इस रोग से बचने के लिए हमें भीड़ नहीं करनी, इसकी वजह से कुछ व्यापारी प्रतिनिधि, व्यापारी एसोसिएशन के प्रतिनिधि यहाँ आए थे। ये प्रातिनिधिक थे, मगर जो रिक्वेस्ट हमारी प्रशासन की थी वो सब एसोसिएशन की थी। कुछ एसोसिएशन से फ़ोन पे बात हो गई तो सबने एग्री किया कि हमें मार्केट बंद रखनी चाहिए, क्योंकि हमारी जान बचेगी तो ही हम हमारा जो है व्यापार कर सकते हैं। तो जान बचने के लिए ये जो जिम्मे जिम्मेदारी कॉरपोरेशन उनको बताएंगी वो करने के लिए उन्होंने तैयारी रखी। इसकी वजह से आज रात 12 बजे से तीन दिन के लिए ये सब व्यापारी एसोसिएशन के प्रतिनिधियों ने ये बंद रखने का उन्होंने स्वीकार किया है। इसके लिए जीवनावश्यक वस्तु छोड़ के मांस, अंडी, खाने की चीज़ें, किराना, दूध ये छोड़ के बाकी सब दुकान आज रात 12 बजे से अगले तीन दिन के लिए बंद रहेगी। उसके लिए व्यापारी एसोसिएशन के प्रतिनिधियों ने सहयोग देने देना मान्य किया है। वो अपने एसोसिएशन के सब मेंबर को बता रहे हैं।